हेलो फ्रेंड्स स्वागते आप सब एका सॉलुशन में दरी से यूटूब चैनल में फ्रेंड्स इस वीडियो में प्रपोजीशन से रिलेटिव प्रट्टे सेट लिया है इस प्रट्टे सेट में 25 कुशिन कवर करेंगे आप लोग को जरू बताना है कि आप लोगो ने 25 में से कितना स्कूर किया है और इसका जो पीडिय एफ आपको टेलिगराम के चैनल पे एक से दो दिन मिल जाएगा तो टेलिगराम का जो लिंग है वो वीडियो का डिस्किप्शन में है तो आप सभी लोग जो है telegram को join कर लीजे और आप सभी लोग जो है YouTube Channel को भी join कर सकते हैं YouTube Channel join करते ही आपको सभी वीडियोस की जो PDF होगी वो आपको टिलिग्राम पर मिल जाएगी और उसका password आपको channel के membership section में आपको मिल जाएगा जब आप सभी लोग चैनल को जोईन कर लेंगे तो आपके YouTube के Home Page पे Membership का Option खुल जाएगा तो इस Membership Section में आपको सभी वीडियो की जो PDF का Password होगा वो आपको मिल जाएगा और PDF फाइल के लिए जो है आप लोग टेलिग्राम को भी जोईन कर लीजिए लिंक जो है वीडियो का description में है लास्ट में आप लोग नो 25 में से कितना स्कूर किया है comment box में जरू बताएं तो चलिए इस practice set को शुरू करते हैं अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट की चैनल को सब्सक्राब करें बेलाइक में प्रेस करें चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आप सभी लोग जो है मेरे साथ सा live chat में भी answer देते रहे मैं सभी के comment जो है read कर रहा हूँ तो चलिए इस practice set को शुरू करते हैं सबसे पहला जो question कुछ नमा बन this road is parallel blank that तो इसमें आप लोग सोच लिजिए correct option क्या होगा यह सारे question जो है मैंने fix proposition से लिए हैं तो यहाँ पे parallel के बाद जो fix proposition आएगा यह two आएगा तो यहाँ पे इसका be option यहाँ पे correct हो जाएगा this road is parallel to that मतलब की यह road उस road के समानांतर है इस sentence का मतलब हो जाएगा parallel के बाद जो fix proposition आती है यह आती है to तो यहाँ पे be option यहाँ पे correct हो जाएगा अगले जो question कुछ नमर टू he is worthy blank our praise तो इसमें आप लोग सोच लिजे इसका right option क्या होगा तो वर्थी के बाद जो fix proposition है यह क्या आती है तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा यह off आता है हमेशा तो वर्थी of होता है हमेशा यह fix proposition है आप सभी लोग याद रखेगा तो यहाँ पे sentence का मतलब हो जाएगा he is worthy of our praise मतलब की वह हमारी तारीफ के योग्य है इस sentence का मतलब हो जाएगा वर्थी के बाद जो है of proposition आता है यह भी जो है fix proposition है आगले जो question कुछ नमत थार्ड I am obliged blank him for his kind help तो इसमें आप लोग socially is correct option क्या होगा तो यहाँ पे obliged के बाद जो fix proposition है यह two आता है तो यहाँ पे two correct ही जाएगा जब आगे कोई person होगा तो obliged के बाद जो है two proposition आएगी यह आप सभी लोग याद रखेगा आप सभी लोग याद रखेगे जब two proposition आएगी obliged के बाद तो आगे जो है किसी person के बारे में बात की जाएगी और जब आगे four proposition आएगा obliged के बाद तो आगे जो है कोई thing होगा तो आप सभी लोग याद रखेगा जब आगे कोई thing हो तो आपको four proposition यूज़ करना है, obliged के बाद यहाँ पर जो दिया है, जैसे यहाँ पर his kind help दिया है, मतलब यह thing है, तो यहाँ पर for proposition आएगा, और यहाँ पर him दिया है, मतलब person है, तो यहाँ पर to proposition आएगी, तो दो proposition obliged के बाद आप लोग याद रखेगा, तो obliged to him, यहाँ पर correct हो जाएगा, मतलब हो जाएगा, I am obliged to him for his kind help, मैं उनकी इस तरह की मदद के लिए उनका आवारी हो, इस sentence का मतलब हो जाएगा, अगले जो question, question number four, this book is useful us for examination, तो इसमें आप लोग सोच लिजे, इसका right option क्या होगा, तो useful के बाद जो fixed proposition है, यह two आता है, तो यहाँ पे इसका be option यहाँ पर correct ह जाएगा, जब आगे कोई person होगा, तो आपको useful के बाद जो है two proposition use करना है, और useful के बाद जो है four proposition का वाएगा, तो useful के बाद जो है four proposition तब आएगा, जब आगे some purpose के बारे में बात की जाए, जैसे यहाँ पे examination के बारे में बात की गई है, तो आपको four proposition use करना है, जब आगे को पर्पोजिशन होगा useful के बाद तो आपको to proposition fill करना है तो आप सभी लोग याद रखेगा जब for proposition आएगा तो आपको जो है आगे purpose देखने को मिलेगा आगे जो है purpose जब देखने को आपको मिले तो आपको for proposition use करना है useful के बाद और जब to I proposition तो आगे कोई person होगा तो यहाँ पे इसका B option यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा तो यहाँ पे sentence का मतलब हो जाएगा यह push तक हमारे लिए परिच्छा हे तूप योगी है इस sentence का मतलब हो जाएगा अगले question कुछ नमर 5 he is responsible blank the committee for his action तो इसमें आप जो है two proposition आता है जब आगे जो है authority के बारे में बात की जाए या फिर आगे कोई person के बारे में बात की जाए तो responsible के बाद जो है two proposition आता है आप सभी लोग याद रखेगा जब आगे authority के बारे में बात की जाए जैसे यहाँ पे committee के बारे में बात की गई है या फिर आगे कोई person हो या फिर आगे कोई person हो तब भी आप जो है responsible के बाद जो है two proposition लगाएंगे और जब four proposition आएगा तो आगे जो है कोई thing होगा जब आगे कोई thing होगा तो आपको four proposition यूज़ करना है responsible के बाद जैसे यहाँ पे दिया है तो यहां पे for proposition क्यों आया है क्योंकि आगे जो है thing के बारे में बात की गई है मतलब his action मतलब उसके action के बारे में बात की गई है तो दोनों proposition आप लोग याद रखेगा responsible के बाद two proposition तब आता है जब आगे कोई person हो या फिर आगे कोई authority हो तो two proposition आएगा और four proposition काव आएगा जब आगे कोई thing हो तो responsible के बाद दोनों proposition आप लोग याद रखेगा यही दो ही proposition fix हैं आप इनको याद रखेगे तो यहां पे sentence का मतलब हो जाएगा he is responsible to the committee for his action मतलब यहां पे हो जाएगा sentence का जो आर्थ हो जाएगा वे अपनी कारवाई के लिए समिती के प्रती उत्तरदाई है इस sentence का आर्थ हो जाएगा friends अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को like और अपने 10 friends में वीडियो को जरूर शेक यह करें अगले जो question कुश्च मा 6 I wonder blank his ignorance तो इसमें आप लोग सोचलिजिस का right option क्या होगा तो wonder के बाद जो fixed proposition है यह at आता है तो यहाँ पे at correct हो जाएगा I wonder at his ignorance option यहाँ पे be option यहाँ पे correct हो जाएगा यह जो है fixed proposition है तो यहाँ पे sentence का मतलब हो जाएगा मुझे उसकी अग्यानता पर आशर्य होता है इस sentence का आर्थ हो जाएगा वंटर के बाद fixed proposition एट आता है अगले जो question कुश्च नमा 7 Nobody responded blank my call तो इसमें आप लोग सोचलिजिस का right option क्या होगा तो respond के बाद जो fixed proposition है यह हमेशा to आता है तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा option यहाँ पे see correct हो जाएगा nobody responded to my call तो यहाँ पे sentence का जो आर्थ हो जाएगा किसी ने मेरे call का जवाब नहीं दिया इस sentence का आर्थ हो जाएगा respond के बाद जो fixed proposition है यह two आता है हमेशा यह fixed proposition है आप सभी लोग याद रखिए अगले जो question question 8 the whole matter rests blank you तो इसमें आप लोग socially is correct option क्या होगा तो यहाँ पे rest के बाद जो है दो proposition आते हैं तो rest के बाद जो है जब आगे कोई person होगा तो आपको bid proposition यूज़ करना है जब आगे कोई person होगा तो आप सभी लोग याद रखिए जब आगे कोई person होगा तो आपको bid proposition यूज़ करना है rest के बाद और जब आगे कोई thing होगा तो आपको जो है upon proposition यूज़ करना है दोनों proposition आप लोग याद रखिए rest के बाद जब rest के बाद bid proposition आएगा rests with you तो यहाँ पे इसका c option यहाँ पे correct हो जाएगा the whole matter rests with you तो यहाँ पे sentence का आर्थ हो जाएगा सारा मामला आप पर निर्वर है इस sentence का आर्थ हो जाएगा तो rest के बाद जो है with proposition आता है जब आगे कोई person होगा और जब upon proposition का बाता है जब आगे कोई thing होगा तो यहाँ पे अगला sentence देख लेते हैं अगला जो question कुछ नमा 9 I rest blank your promise तो इसमें आप लोग socially is correct option क्या होगा तो यहाँ पे आगे promise के बारे में बात की गई है मतलब की thing के बारे में बात की गई है तो यहाँ पे जो है upon proposition आना चाहिए तो यहाँ पे upon proposition यहाँ पे नहीं दिया है option में तो आप सभी लोग जो है यहाँ पे off की जगे यहाँ पे upon कर लीजे तो sentence हमारा यहाँ पे correct हो जाएगा PDF में मैं इसको सुधार दूँगा बाकी अभी जो है आप upon option को सही कर लीजे अभी मैंने आपको बताया rest की बाद जो है bit proposition तबाता है जब आगे कोई person होगा जब आगे कोई यहाँ पे think दिया है तो आपको upon proposition यहाँ पे correct हो जाएगा तो question number 9 का मैंने क्या बताया आपको off की जगे आप लोग जो है upon कर लीजे और मैं इसको PDF में सुधार दूँगा आप लोग चिनता बिल्कुल मत करिये तो यहाँ पे इसका D option यहाँ पे correct हो जाएगा off को अब हटा दीजे और upon यहाँ पे कर दीजे तो sentence का जो आर्थ हो जाएगा I rest upon your promise मतलब की मैं आपके बादे पर ठिका हूँ इस sentence का आर्थ हो जाएगा अगले जो कुशन कुशनमा 10 admission was restricted blank students तो इसमें आप लोग सोच लिए इसका right option क्या होगा तो restrict के बाद जो fixed proposition है यह हमेशा 2 आता है तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा option यहाँ पे correct हो जाएगा restrict के बाद जो proposition आता है यह fixed proposition 2 आता है तो यहाँ पे sentence का जो आर्थ हो जाएगा admission was restricted to students मतलब की admission जो है students तक ही सीमित था इस sentence का आर्थ हो जाएगा अगले जो कुशन कुशनम 11 he parted blank his friend तो इसमें आप लोग सोच लिए इसका right option क्या होगा तो मैं बता देता हूँ कि part के बाद जो proposition आते हैं यह कौन-कौन से आते हैं तो part के बाद जब from proposition आएगा तो आगे जो है कोई person होगा जब आगे कोई person होगा तो part के बाद from proposition आप लोग use करेंगे जब part के बाद with proposition आएगा जब part के बाद with proposition आएगा तो आगे जो है कोई thing होगा तो आप सभी लोग दोनों proposition याद रखेगा part के बाद तो यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ part तो part के बाद from proposition कवाएगा जब आगे कोई person होगा part के बाद with proposition कवाएगा जब आगे कोई thing होगा तो यहाँ पे question number 11 में right option जो हो जाएगा यहाँ पे friend के बारे में बात की गई है मतलब उसके friend के बारे में बात की गई है तो यहाँ पे जो है आगे कोई person है तो इस बज़े से यहाँ पे d option यहाँ पे correct हो जाएगा sentence का जो अर्थ हो जाएगा he parted from his friend मतलब की वह अपने दोस्त से अलग हो गया, इस sentence का अर्थ हो जाएगा अगले जो question, question number 12 she parted blank the ring तो इसमें आप लुक्सोष लिजिए, correct option क्या होगा मैंने आपको part के बाद दो proposition बताए है, जब आगे कोई person होगा, तो आपको from proposition use करना है, जब आगे कोई thing होगा, तो आपको proposition तो आपको proposition with use करना है, तो यहाँ पे इसका d option यहाँ पे correct हो जाएगा दो proposition मैंने आपको बताए, part के बाद जब आगे कोई person होगा, तो आपको from proposition यूज़ करना है, जब आगे कोई thing होगा, तो यहाँ पे the ring जो है thing है, इस बज़े से part with, यहाँ पे correct हो जाएगा अगला जो question, question number 13 he is partial blank his son, तो इसमें आप लोग सोच लिज़े, इस correct option क्या होगा तो partial के बाद जो fix proposition है, यह हमेशा 2 आता है यह fix proposition है, आप सभी लोग इसको याद रखेगा, partial के बाद जो है, हमेशा 2 proposition आता है तो यहाँ पे partial के बाद fix proposition 2 आता है, इसको आप लोग याद रखेए कि क्योंकि यह fix proposition है अगला जो question, question number 14 he has no partiality blank his son, तो इसमें आप लोग सोच लिज़े, जि़े सका right option क्या होगा तो partiality के बाद जो fix proposition है, यह हमेशा 4 आता है तो he is no partiality for his son, option यहाँ पे इसका be option यहाँ पे correct हो जाएगा sentence का जो अर्थ हो जाएगा उनके मन में अपने पूत्र के प्रती कोई पच्छ पात नहीं है यहाँ पे sentence का जो अर्थ हो जाएगा he has no partiality for his son तो यहाँ पे sentence का जो मतलब हो जाएगा उनके मन में अपने पुत्र के पती कोई पच्छपात नहीं है इस sentence का आर्थ हो जाएगा ये fix proposition है partiality की बाद जो है for proposition आता है अगले जो question question 15 he passes blank a clever man तो इसमें आप लोग सूच लीजे इस correct option क्या होगा तो यहाँ पे pass के बाद जो fix proposition आता है ये हमेशा for आता है pass for a clever man वो एक चतुर व्यक्ति के पास जाता है इस sentence का आर्थ हो जाएगा अगले जो question question 16 I required blank a loan of him तो इसमें आप लोग सोच लीजे इस correct option क्या होगा तो require के बाद जो fix proposition आता है ये क्या क्या आता है मैं आपको बता देता हूँ जब require के बाद आगे कोई thing हो जब require के बाद आगे कोई thing हो तो आपको जो है no proposition यूज करना है तो यहाँ पे इसका d option यहाँ बे correct हो जाएगा कोई भी proposition नहीं आएगा जब आगे कोई thing हो जब आगे कोई person हो जब आगे कोई person हो तो आपको proposition जो है ये Off लगाना है, require के बाद आप सभी लोग याद रखिए, require के बाद off proposition तब आएगा, जब आगे कोई person हो और no proposition कब आएगा require के बाद, जब आगे कोई thing हो, तो यहाँ पे alone of him, यहाँ पे जो है alone यह जो दिया है, यह जो है thing है, तो इस बज़े से यहाँ पे no proposition आया है, और सोच लिजी सका right option क्या होगा तो मैंने अभी आपको बताया require के बाद जो है no proposition आया है जब आगे कोई thing हो जैसे यहाँ पे alone दिया है और यहाँ पे him दिया है तो him से पहले क्या आया है off आया है तो यहाँ पे him जो है person है इस बज़े से यहाँ पे आया है off proposition तो यहाँ पे इसका जो है a option यहाँ पे correct हो जाएगा अभी मैंने आपको بتाया require के बाद जब आगे कोई person होगा जैसे यहाँ पे him दिया है तो यहाँ पे off proposition आया है और यहाँ पे भी off होगा तो यहाँ पे इसका a option यहाँ पे correct हो जाएगा sentence का जो अर्थ हो जाया, question 17 का, आपको मुझसे क्या चाहिए, इस sentence का अर्थ हो जाएगा, अगले जो question 18, there search blank the thing was of no avail, तो इसमें आप लोग सोच लिजे, इसका right option क्या होगा, तो यहाँ पे आप सब लोग याद रखेगा, केवल search लिखा हो, जब आपको मिल जाता है sentence में, तो इसके बाद जो fix proposition आता है, यह हमें सब for आता है, तो यहाँ पे इसका right option हो जाएगा, option यहाँ पे d option यहाँ पे correct हो जाएगा, sentence का जो अर्थ हो जाएगा, चीज के लिए उनकी खोज का कोई फाइदा नहीं हुआ, इस sentence का अर्थ हो जाएगा, अगले जो question question 19, there are in search blank a nice bird, तो इसमें आप लोग सोच लिजे, इस correct option क्या होगा, जब आपको मैंने बताया, जब किबल search लिखा हो, तो आपको जो है, for proposition यूज करना है, यह fix proposition है, जब in search लिखा हो, जैसे यहाँ पे दिया है, in search, तो in search के बाद जो है, proposition जो है, बदल जाता है, यह आता है, of, तो यहाँ प पच्छी की तलाश में है, इस sentence का अर्थ हो जाएगा, अगले जो question, question number 20, she is sensible, blink the risk, तो इसमें आप लोग सोच लिजे, इस correct option क्या होगा, तो sensible के बाद जो है, एक ही proposition आती है, यह आती है, of, तो यहाँ पे इसका जो है, c option यहाँ पे correct हो जाएगा, she is sensible of the risk, मतलब की, वह जो के प्रती समझदार है, इस sentence का अर्थ हो जाएगा, sensible के बाद हमें साथ जो है, of proposition आता है, तो यहाँ पे इसका c option यहाँ पे correct हो जाएगा, friends अगर आपको वीडियो पसंद आती है, तो वीडियो को like और अपने 10 friends में वीडियो को जरूर शेकिया करें, अगले जो question, question number 20, she is sensitive, blank cold, तो इसमें आप लोग सोच दीजे, इस correct option क्या होगा, तो sensitive के बाद जो fix proposition यह में साथ 2 आता है, तो यहाँ पे sensitive to cold, मतलब हो जाएगा, वह ठंड के प्रती शमिदन सील है, मतलब की sensitive है, तो यहाँ पे इसका c option यहाँ पे correct हो जाएगा, she is sensitive to cold, वह ठंड के प्रती जो है sensitive है, option यहाँ पे c correct हो जाएगा, अगले जो question question 22, he yielded blank his enemy, तो इसमें आप लोग सोच लिए, इस correct option क्या होगा, तो यहाँ पे yield के बाद जो fix proposition है, यह क्या आता है, तो yield के बाद fix proposition जो है, हमेसा 2 आता है, तो यहाँ पे इस correct option हो जाएगा, option यहाँ पे c option यहाँ पे correct हो में वह अपने शत्रू के आगे जुग गया इस sentence का आर्थ हो जाएगा yield के बाद जो fixed proposition है यह में इसा 2 आता है option यहाँ पर C correct हो जाएगा अगले जो question question 23 he has a yield blank social work तो इसमें आप लोगो सोच लिजे इस correct option क्या होगा तो yield के बाद जो fixed proposition है यह में इसा 4 आता है तो यहाँ पर इसका D option यहाँ पर correct हो जाएगा he has a yield for social work मतलब की उसमें सामाजिक कारियों के लिए जज़बा है तो इस sentence का आर्थ हो जाएगा yield के बाद जो है यहाँ पर for proposition आता है हमेशा यह fixed proposition है अगले जो question question 24 he is jealous blank improvement in a good cause तो इसमें आप लोग सोच लिए इस correct option क्या होगा तो jealous के बाद जो fixed proposition है यह हमेशा 4 आता है जब आगे improvement के बारे में बात की जाए जब आगे improvement के बारे में बात की जाए तो jealous के बाद जो है for proposition आप लगाएंगे तो यहाँ पे इसका be option यहाँ पे correct हो जाएगा जब आगे cause के बारे में बात की जाए तो आपको in proposition यूज करना है jealous के बाद आप सभी लोग याद रखेगा jealous के बाद जब in proposition आएगा तो आगे जो है cause के बारे में बात की जाएगी आप सभी लोग याद रखिएगा जब आगे cause के बारे में बात की जाए तो jealous के बाद in proposition आएगा तब jealous के बाद for का बाता है जब आगे improvement के बारे में बात की जाएगा तो यहाँ पर sentence का जो अर्थ हो जाएगा he is jealous for improvement in a good cause यहाँ sentence का जो अर्थ हो जाएगा वह एक अच्छे कारड में सुधार के लिए उत्सुख है इस sentence का आर्थ हो जाएगा jealous के बाद जब आगे improvement के बारे में बात की जाएगी तो आपको for proposition यूज़ करना है जब आगे cause के बारे में बात की जाएगी तो आपको in proposition यूज़ करना है अगले जो question question number 25 इस वीडियो का last question है she has no jest blank music तो इसमें आप लोग सोच लीज़े इसका right option क्या होगा तो jest के बाद fix proposition क्या आती है यह हमें सब 4 आती है तो यहाँ पे इसका c option यहाँ पे correct हो जाएगा he has no jest for music मतलब की उसे संगीत का कोई शोक नहीं है तो इस sentence का art हो जाएगा thank you friends आप लोगों 25 में से कितना score किया है comment option जरू बताएं friends अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like और आपने 10 friends में वीडियो को जरू शेके करें अगर आप चैनल पर पहले आप विजिट कियें चैनल जरू सब्सक्राइब करें मिलते हैं न्यू वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वन दे मात्रम